हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने भरोसेमंद यूट्यूब चैनल पर। अड़सठ लाख से ज़्यादा पेंशन धारकों को आखिरकार मिल ही गया नए साल का तोहफा। लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए केंद्र सरकार और पेंशन धारकों और केंद्र कर्मचारियों पर हुई मेहरबान। केंद्र सरकार ने खोली खुशियों की तिजोरी। एआईसीपीआई इंडेक्स के आंकड़ों ने फिर लिया जबरदस्त उछाल। डीए यानी महंगाई भत्ता पचास फीसदी के पार। पेंशनधारियों की लगातार चली आ रही मांग को लेकर केंद्र सरकार का बड़ा ऐलान। पंद्रह फीसदी की बम्पर बढ़ोतरी के बाद पेंशन में बड़ा उछाल। तीन साल से पुरानी लंबी चली आ रही मांग को लेकर केंद्र सरकार ने दे दिया नए साल का तोहफा। अठारह माह भुगतान का रास्ता साफ, अब इंतजार हुआ खत्म। फिटमेंट फैक्टर जो कि हाल में दो दशमलव पाँच सात फीसदी है, जिसे बढ़ाकर तीन दशमलव जीरो जीरो फीसदी होने पर न्यूनतम वेतन जबरदस्त बढ़ोतरी के साथ अठारह हज़ार रुपये से बढ़कर हो सकेगा इक्कीस हज़ार रुपये। वेतन में आठ हज़ार रुपये तक की न्यूनतम बढ़ोतरी। FMA यानी मेडिकल अलाउंस को लेकर पेंशनरों की हो गई बल्ले बल्ले। फैमिली पेंशन को लेकर जबरदस्त अपडेट। जानेंगे सभी खबरों को विस्तार से। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि एक लाइक ही हमारी मेहनत का फल होता है। साथ में चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, ताकि कर्मचारी और पेंशन विभाग और जवानों से संबंधित वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे सबसे पहले। तो चलिए जानते हैं खबरों को विस्तार से बिना किसी देरी के। देश भर के करोड़ों केंद्रीय कर्मचारी पेंशन धारकों के लिए साल 2024 की पहली गुड न्यूज महंगाई भत्ते का नया आंकड़ा जारी हो चुका है। अच्छी खबर यह कि महंगाई भत्ता पचास फीसदी का मिलना लगभग तय माना जा रहा है। पिछले आंकड़ों तक की महंगाई भत्ता इसके करीब पहुंच चुका है। रिटेल और थोक महंगाई दर में जबरदस्त उछाल का इशारा मिल चुका है। महंगाई भत्ते के आंकड़ों में जबरदस्त उछाल देखने को मिल सकता है। ये कंफर्म हो चुका है कि कर्मचारियों को एक जनवरी दो हज़ार चौबीस से पचास फीसदी महंगाई भत्ता तो मिलेगा ही, साथ में इक्यावन फीसदी मिलने से इनकार नहीं किया जा सकता, क्योंकि दिसंबर एआईसीपीआई इंडेक्स के नंबर सभी बाकी हैं। अगर इंडेक्स में तेज उछाल आता है तो महंगाई भत्ता पचास फीसदी के पार भी पहुंच सकता है। लेकिन ये कंफर्म हो चुका है कि फिलहाल कर्मचारियों को चार फीसदी महंगाई भत्ता बढ़ने की पूरी पूरी उम्मीद है और महंगाई भत्ता छियालीस फीसदी से बढ़कर पचास फीसदी हो जाएगा। खबर की बात करते हैं, केंद्र और राज्य सरकार की ओर से लाखों पेंशनर को समय समय पर कई तोहफे दिए जाते हैं। अब राज्य सरकार ने पेंशनरों को एक और खुशखबरी सुनाई है। अब से आपकी पेंशन साल में दो बार बढ़ाई जाएगी। जुलाई महीने में आपकी पेंशन में पाँच फीसदी की बढ़ोतरी और जनवरी में आपकी पेंशन में दस फीसदी की बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। यानी इस हिसाब से कर्मचारी की पेंशन में हर साल पंद्रह फीसदी की बढ़ोतरी होगी। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि इससे इस राज्य सरकार कर्मचारियों को भी फायदा देखने को मिलेगा। राजस्थान सरकार ने न्यूनतम आय गारंटी कानून लागू कर दिया है। राजस्थान देश का ऐसा राज्य बन चुका है जिसने ये कानून लागू किया है। इस गारंटी कानून से हर साल पेंशन बढ़ेगी, साथ ही सामाजिक सुरक्षा पेंशन की भी गारंटी दी जाएगी। अगली खबर की बात करते हैं, अटल पेंशन स्कीम से मिलने वाली राशि में लंबे समय से बढ़ोतरी की उम्मीद जताई जा रही है। एक फरवरी को पेश होने वाले बजट में इस स्कीम से मिलने वाली राशि में बढ़ोतरी हो सकती है। मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि अंतरिम बजट में सरकार पेंशनधारियों की मांग मानते हुए इसका पैसा बढ़ाने की दिशा में सोच सकती है। पेंशन कोष नियामक और विकास प्राधिकरण ने भी सरकार को एक पत्र लिखा था, जिसमें अटल पेंशन योजना के तहत मिलने वाली राशि में बढ़ोतरी की सिफारिश की गई थी। कयास है कि सरकार अटल पेंशन स्कीम की अधिकतम राशि को पाँच हज़ार रुपये से बढ़ाकर सात हज़ार रुपये कर सकती है। बता दें कि फिलहाल पूरे देश भर में अटल पेंशन योजना के लगभग पाँच करोड़ तीस लाख लाभार्थी हैं।
आगे बात करते हैं अठारह माह बकाया भुगतान को लेकर आई बड़ी खुशखबरी की। याद रहे, करोड़ों केंद्रीय कर्मचारी पेंशनर लंबे समय से अपने अटके अठारह माह बकाया arrear भुगतान को लेकर मांग करते आ रहे थे। इस संबंध में प्रधानमंत्री जी को भी ये मांग पत्र भेजा गया था। लंबे समय के बाद अठारह महीने बकाया डीए पर बड़ा अपडेट आ गया है। मीडिया रिपोर्ट मुताबिक सरकार जल्द ही कर्मचारियों के खाते में अठारह महीने के डीए का पैसा ट्रांसफर करने जा रही है। सरकार ने लोकसभा में भी अठारह महीने के डीए के बारे में जानकारी दी थी। सरकार ने बताया था कि कोरोना महामारी के दौरान कर्मचारी को रोके गए महंगाई भत्ते से सरकार को चौंतीस हजार चार सौ दो करोड़ का फायदा हुआ था। अड़तालीस लाख ज्यादा केंद्रीय कर्मचारी और अड़सठ लाख ज्यादा पेंशनर को जल्दी ही डीए का पैसा मिल सकता है। बता दें सरकार की तरफ से अभी तक डीए को लेकर कोई भी सहमति नहीं बनी थी, लेकिन अब उम्मीद यह लगाई जा रही है कि आगामी लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए सरकार कर्मचारी और पेंशन भोगों को लुभाने के लिए अठारह महीने बकाया डीए का भुगतान कर सकती है। अगर ऐसा होता है तो देश भर के करोड़ों कर्मचारी पेंशन के खातों में दो लाख रुपए तक की राशि ट्रांसफर कर दी जाएगी। साल 2024 की शुरुआत हो चुकी है और इसके शुरू होने के साथ ही केंद्रीय कर्मचारियों के लिए भी बड़ा अपडेट आया है। इसके तहत कर्मचारियों की सैलरी में जल्दी बम्पर बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। पहले उम्मीद थी कि सरकार साल खत्म होते होते इस पर बड़ा फैसला ले सकती है, लेकिन अब कर्मचारियों को नए साल का तोहफा मिल सकता है। अब केंद्र सरकार कर्मचारियों को उम्मीद है कि सरकार जल्दी FITMENTFACTOR को रिवाइज करने का ऐलान कर सकती है। फिलहाल कर्मचारियों को दो दशमलव पाँच सात फीसदी के हिसाब से वेतन मिल रहा है। अगर इसे बढ़ाकर तीन दशमलव जीरो जीरो फीसदी कर दिया जाता है तो वेतन अठारह हजार रुपये से बढ़कर छब्बीस हजार हो जाएगा।